हेलो फ्रेंज, स्वागत है आपका आपकी अपने चैनल हसे स्टरी गाइड में आज इस वीडियो में हम बात करने वाले है हजार आइडेंटिफिकिशन एन रिक्स असर्टमेंड के बार में यानि की हीरा के बार में यहाँ पर हम डिटेल में हीरा के बार में बात करने वाले है तो इसलिए शुरू से लेकर लास्ट तक आपको हरे जो पॉइंट जो बताया गया है उसको यहाँ पर समझना है तब ही जाकर आपको यहाँ पर हीरा अच्छे से समझ में आएगा तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते है तो हीरा जानने से पहले कुछ डेफिनेशन का जानना हमें बहुत ही ज़रूरी है तो सबसे पहले जानते हैं की हजार क्या होता है हजार यानि की there is something which has a potential to cause harm यानि की कुछ ऐसी चीज की जिसके वज़े से नुकसान हो सकता है उसे हजार कहते है फिर उसके बाद है रिक्स रिक्स यानि की severity by probability मतलब severity means यानि की consequences यानि की उसका परिणाम यानि की जो भी हजार है उसका उस condition की उपर क्या परिणाम हो रहा है वो यानि की severity अब दिखते ही की probability क्या अब probability यानि की chance of occurrence यानि की उसे likelihood भी कहते है यानि की उस हजार से जो भी impact होने वाला है उसका कितना chance से वो यानि की probability चलिए अब जानते ही की हीरा क्या होता है हीरा यानि की hazard identification risk assessment हीरा एक ऐसी process है एक ऐसे document है कि जिसमें क्या होता है कि है उसको identify किया जाता है फिर वो जो identify किये गए जो हजार से उसकी जो risk है उसको evaluate किया जाता है और evaluate होने के बाद उसमें जो suitable control measure से वो apply किये जाते है अब suitable जो control measure से वो apply जब करते है तब उसका जो risk level है कि जिसकी वज़े से जो भी harm होने वाला है वो minimize हो जाता है उसे हीरा कहत तो चलिए आप जानते हैं कि वो six steps क्या है सबसे पहले आता है identify the activity यानि कि कौन सी activity है जिसके उपर आपको हीरा बनाना है वो activity सबसे पहले आपको consider करना है second point आता है hazard identification अब आपने क्या कि activity को consider किया अब आपको उस activity में क्या हजार आने वाले है वो identify करना है फिर third point आता है risk assessment अभी आपने क्या किया कि पहले activity को consider किया फिर उसका hazard find out किया अब उस हजार में क्या risk छुपी हुई है वो आपको find out करना है तो आप कैसे find out करेंगे तो उसके लिए आपको risk matrix की मदद लेनी है फिर fourth point आता है control measures यानि कि सबसे पहले आपने activity को identify किया फिर उसके hazard identify किये फिर उसमें क्या risk छुपी हुई है वो आपने identify किया by the help of risk matrix अब आपको उस risk को कम करने के लिए control measures apply करने हैं फिर उसके बाद आता है record the findings यानि कि ये जो सारी चीज़े आपने की पहले consider किया activity को फिर hazard find out किया फिर risk find out किया और फिर जो है control measures apply किये इसको आपको record में रखना है और फिर उसके बाद आता है implementation and review और फिर आपने ये जो record बनाया है इसको आपको side पर implement करना है और implementation करने के व और उसकी rating कैसे दी जाती है तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि risk यानि कि क्या होता है severity by probability तो अब आप ये कैसे find out करेंगे कि severity कितनी है और उसकी probability कितनी है तो उसकी लिए आपको ये जो risk matrix है ये आपको सहायता करेगा तो चलिए consider करते हैं एक कोई activity कि जिसके जर्ये आपको पता चल जाएगा कि इसकी probability क्या है और उसकी severity क्या है चलिए consider करते हैं कि कुछ group of persons से वो मेसनरी का काम कर रहे है वो भी height पर अब ये जो 4 मेसन है वो 10 मिटर की height पर काम कर रहे है और वो scaffolding का इस्तमाल कर रहे है और कुछ दूसरी team जो है वो ही काम कर रही है मेसनरी लेकिन तीन मिटर की height पर कर रहे है अब इसमें देखिए कि जो 10 मिटर पर काम कर रहे है चार लोग और यहाँ पर जो है 3 मिटर पर काम कर रहे है अब इन दोनों में जो risk level कम ज्यादा है जैसे कि जो 10 मिटर पर काम कर रहा है वो थोड़ा ज्यादा ही रिक्स में है और जो 3 मिटर पर काम कर रहा है वो थोड़ा कम रिक्स में है तो इससे हमें ये पता चलेगा कि पहली जो टीम है जो 10 मिटर पर काम कर रही है उसका जो सेवरिटी रेट है वो एक तो हाय होगा यानि कि वो ए भी जो उनको इंज्यूरी हो रहे हैं तो चलिए सबसे पहले देखते कि यह आदम तो उसका जो ratio रहेगा वो रहेगा 5 यानि कि उसकी जो severity आएगी वो रहेगी 5 और फिर अब देखते हैं कि probability अब उसका chance कितना है अब देखिए chance कितना है यानि कि हमीं ये consider करना है कि वहाँ पर अगर मान लो कि 10 मिटर हाइट पर वहाँ पर midrail नहीं है तॉप rail नहीं है और उस तो 25 देखिए यहाँ पर कितना है वो rate में है यानि कि इसका जो risk level है वो rate है यानि कि वो high है अब consider करते है team B अब team B देखिए वो 3 मिटर पर काम कर रहे है यानि कि उसके जो नीचे गिरने के बाद जो भी impact होगा वो impact जो है वो कम हो सकता है यानि कि उसको चोट नहीं भी पो से उसको नीचे गिरने का अब देखिए कि यह 3 मिटर के हाइट पर जब वो काम कर रहे है तो मानलो आपर मेटरल है तॉप रेल है और उसने बाकाइदा जो है अपना फूल बोडी हरनेस एंकर नहीं किया है लेकिन फिर भी अगर मानलो उसका बोडी बैलेंस बिगर जाता है तो वो रेलेंग के साथ टकराएगा तो उसकी जो प्रोबैबिलिटी हो जाएगी कम तो उसकी प्रोबैबिलिटी हम यहाँ पर लिखते है टू यानि कि टू इंटू टू कीतना हो जाएगा फूर यानि कि फूर यानि कि ग्रीन जो है वो उसकी रेक्स लेबल जो है वो लो ह चलिए अब देखते हैं कि हीरा हमें कैसे बनाना है और उसका format कैसे होता है तो ध्यान में रखिए कि जब भी आपको हीरा बनाना है तो सबसे पहले आपको activity को consider करना पड़ता है तो यहाँ पर लिखेंगे हम पहले activity फिर उसके बाद जो है activity consider करने के बाद हमें उसका जो हजाड है वो find out करना पड़ता है तो यहाँ पर लिखेंगे हम हजाड फिर यह जो हजाड find out करने के बाद उसमें क्या rix है वो हमें find out करनी है तो यहाँ पर लिखेंगे हम rix फिर उसक rating और फिर जो इन दोनों का जो impact level है जैसे कि इसके पहले हमने देखा था low हो गया, medium हो गया, high हो गया यह जो level है वो हमें इसमें लिखना पड़ता है यानि कि उसके बाद आ गया आपका impact level फिर उसके बाद आता है additional control measures इसके पहले कि काम करने के बगत आप कौन से control measures यूज करते हो वो additional control measures में आता है फिर उसके बाद आता है residual impact यानि कि इसके पहले जो हमने देखा आता कि impact level जो है वो high आता है medium आता है low आता है उसको जो है हमें additional control measures देने के तो उसके बाद जो उसका risk level है वो कम हो जाएगा तो वो कम हो जाएगा तो वो residual impact में आएगा और last में आता है action by action by यानि कि वो जो activity है उसके लिए जिम्मेदार कौन है वो कौन responsible है उसका उसमें नाम आएगा जैसे कि engineer हो गया supervisor होगे manager होगे तो ये action by में आएंगे चलिए अब consider करते हैं एक activity और उसके नुसार ये ही रहाम fill up करते हैं unloading from vehicle and stacking of reinforcement bar यानि कि मान लिजे कि एक trailer के उपर जो है वो reinforcement steel है और वो जो reinforcement steel है वो आपको unload करना है और बाकाइदा उसको stacking करना है तो वो activity हमने सबसे पहले consider किया अब देखते हैं कि इस activity में क्या हजार आ सकता है अब देखें कि वो जो trailer है तो उसके साथ में अगर मान लो आजू आजू में कोई अगर vehicle चलती रहती है तो क्या होगा कि जो vehicle moment है वो एकदम rush हो जाए तो rush vehicle moment ये आपका हजार आएगा सेकंड आएगा कि जब आप ये vehicle reverse करते हो तो वो भी एक हजार आएगा तो reversing of the vehicle ये एक हजार आएगा फिर उसके बाद आएगा कि जो reinforcement steel bar है उसमें अगर मान लो sharp ages है और वो जो अगर आप unload कर रहे हो तो वो जो sharp age है वो भी एक हजार है त यानि कि improper stacking तो वो भी एक हजार है अब देखिए कि पहले activity consider की फिर हजार और हजार के बाद जो भी possible outcomes है वो आएगे यानि कि कोई आदमी उपर में काम कर रहा है और वो नीचे गिर गया तो उसको injury हो गई तो उसकी जो injury है वो possible outcome में आएगी तो चली अब देखते हैं कि इस उसकी risk आएगी यानि कि वो उसका possible outcome आएगा फिर second हजार हमने देखा था reversing of vehicle तो उसके possible outcomes क्या होगे run over on workman यानि कि vehicle reverse करते वग उसके अगर driver का ध्यान नहीं रहेगा तो वो जो workman है वहाँ पर काम कर रहे है उसकी उपर वो गाड़ी चड़ा सकता है तो वो एक उसके possible outcomes आ cut injury हो सकती है फिर उसके बाद हमने हजार देखा था improper stacking यानि कि stacking अगर proper नहीं रहेगा तो उसके possible outcomes क्या आएंगे trip or fall injury हो सकती है चली अब देखते हैं कि उसके existing control measures क्या है तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि जो भी operators है या फिर जो भी drivers है वो बाकायदा उनके पास license होने चा जाने का second existing control यह है कि जो भी vehicles है उसका जो reverse horn है और जो tail lights है वो अच्छी conditions में होने चाहिए फिर third में आएगा कि sufficient number of जो भी skill workman है उसे ही हमें deploy करना है काम के लिए और उनको बाकायदा आपको PPs provide करनी है जैसे कि safety helmet हो गया safety shoes हो गया handlers हो गये यह सब उन worker को देना है ताकि व जो भी rebars है उसको हमें size wise जो है वो stack करना है और size wise stack करने के बाद वहाँ पर हमें signage posted करना है अब मान लो जो rebars है वो अगर मान लो bundle में है तो आपको वो bundle में ही अच्छे से packing करके रखने है ताकि उसकी वज़े से आप उसको easily handle कर सको अब देखते ही कि इसकी probability rating कितने आएग इसका impact रहेगा वो ज्यादा रहेगा तो उसका जो rating हम यहाँ पर लिखते है 4 फिर हमें देना है severity rating अब मान लीजे यह जो vehicle rush हो रहा है जिसकी वज़े से अगर मान लो वो किसी को टकरा जाता है किसी workman को टकरा जाता है तो उसकी वज़े से जो injury होगी वो ज्यादा किसम की ह यानि कि उसका severity rating जो है वो ज्यादा आएगा यानि कि हम यहाँ पर 5 consider करते है ठीक है अब 5 multiply by 4 करेंगे तो उसका result कितना आएगा 20 अब यह जो 20 है वो अगर हम risk matrix में देखेंगे तो वो आएगा high यानि कि H तो यहाँ पर हम H लिखेंगे वैसे ही देखते है कि second जो अपना वो भी ज्यादा आएगी तो हम consider करते है 5 अब 5 multiply by 4 हो जाएगा 20 इसका मतलब उसका जो impact level रहेगा वो रहेगा high अब देखते है कि तीसरे 1000 की rating हम कैसे देंगे अब यह जो 1000 है unloading of sharp age rebars तो उसकी जो probability है वो high level से कम हो सकती है तो यहाँ पर हम जो है वो 3 consider करेंगे वो भी मतलब वहाँ पर death accident या फिर ऐसा ऐसा कुछ हो नहीं सकता उसकी जो probability है वो कम है तो इसलिए हम यहाँ पर rating देंगे 3 तो यानि कि 3 multiply 3 कितना हो गया 9 यानि कि यह जो impact level है वो आएगा medium अब देखती कि हमारा 4 जो 1000 है उसकी rating हम कैसे देंगे अब वो है improper stacking अब improper stacking के बाद क्या ह outcomes है वो trip होना या फिर fall injury होना यह हो सकता है यह मतलब यहाँ पर fatal accident या फिर major accident नहीं हो सकता तो इसकी जो probability है यह क्या हो जाएगी कम हो जाएगी तो वो आएगा 3 और इसकी severity rating भी कम हो जाएगी तो उसको भी हम लिखते है 3 यानि कि 3 multiply 3 कितना हो गया 9 और यह आएगा medium में ठी अब देखते हैं कि इसके additional control measures हम क्या दे सकते हैं अब इसके additional control में यह कर सकते हैं कि जहाँ पर भी यह vehicle moment होती है वहाँ पर हम क्या कर सकते हैं कि speed limit के signboard लगा सकते हैं और वो speed limit में हम बाकाइदा 20 km per hour लिखेंगे उससे क्या होगा कि जो भी vehicle आएगी उनको पता चल जाएग कि इस area में जो है वो worker काम करते रहते हैं इसलिए यहाँ पर speed limit जो है वो 20 km है और इसको follow करना है और साथी में हम वहाँ पर warning signages भी लगाएंगे फिर additional control measures में क्या कर सकते हैं कि जब vehicle reverse करते हैं उस वक हम क्या कर सकते हैं कि separate जो banks man है वो हर एक vehicle को provide करा सकते हैं कि जब भी vehicle को reverse करना है तो वो जो banks man है बाकाइदा flag के साथ में जो red flag और green flag उसके साथ में रहेगा तो उसकी वज़े से वो vehicle को इशारा करेगा ताकि वो जो vehicle है वो safely position की जा सके फिर additional measures हम क्या कर सकते हैं कि जो भी rebars को unload करना है जिसको sharp edges है उसकी लिए हम machinery का इस्तमाल कर सकते हैं उसमें ज हो जाएगा तो उसका जो risk level है वो हम कम कर सकते हैं फिर और additional control measures हम क्या कर सकते हैं कि कि जो भी stacking yard है जहां पर reinforcement steel bar को unload किया जा रहा है वहां पर unauthorized persons को permission नहीं दे सकते हैं और उसके लिए हम वो जो area है वो restricted कर देंगे unauthorized persons के लिए अब ये जो additional control measures हमने जो suggested किये है इसकी वज level था वो अब वो कम हो जाएगा यानि कि वो लो हो जाएगा इसलिए हम यहां पर लिखेंगे अब last में आता है action by अब action by में लिखेंगे कि कुन सा persons जो है वो इस activity के लिए responsible है तो वो यानि कि site engineer आएगा या फिर site इंचार आएगा तो दोस्तो इस प्रकार जो है वो हिरा बन नहीं है तब तक लिए take care bye bye